Hey guys, welcome to Resource Point. अब हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं यूपीएससी की ऑफिशियल नोटिफिकेशन 2021 प्रीलिम्स के लिए अब आउट हो चुका है। थोड़ी लेट हो गई है लेकिन कोई बात नहीं, अब जाकर ये आपका नोटिफिकेशन आ गया है। तो कुछ चीज़ें देख लेते हैं। और जो न्यू कमर्स है, जैसे कि इस बार आप पहली बार अटेम्प्ट ले रहे हो, फॉर्म फिलअप कर रहे हो पहली बार, तो किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊँगी। तो किन किन चीज़ों पे बात ध्यान रखनी है आप लोग को। ये पीडीएफ है, ये मैं टेलीग्राम चैनल पे अपने अपलोड कर दी हूँ। अगर आप लोग मेंस टेस्ट सीरीज़ या फिर प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज़ से जुड़े हो तो उस ग्रुप में भी आपको अपलोड कर दिया गया है। साथ ही साथ आप यूपीएससी के वेबसाइट से भी जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो। अप्लाई कैसे करनी है, अप्लाई आपको इस जो यहाँ पे वेबसाइट आपका यहाँ पे लिंक दिया गया है इसमें जाकर आपको वेबसाइट ओपन होगा, या फिर कैसे करनी है वो भी मैं आगे बताऊँगी। साथ ही साथ ये आप ये थोड़ा पढ़ लीजिएगा इस पीडीएफ को, इसमें यही दी गई है कि आपका कब तक भरना है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशंस को आप यहाँ पे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च शाम के छः बजे तक भर पाओगे, तो इसको प्लीज़ भर लीजिएगा। साथ ही साथ ई एडमिट कार्ड आपको मिलेगा। मोबाइल फ़ोन बैन रहेंगे एग्ज़ाम में, जैसे कि आप लोग जानते ही हो, और एग्ज़ाम अपने निर्धारित डेट पे ही होगा, जैसे कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून पहले भी कहा गया था, तो इसी दिन ये आपका होगा, ठीक है। और यहाँ पे सर्विसेज है, किस किस सर्विस आपको अलॉट की जाएगी, ये सारे सर्विस आप देख सकते हो। साथ ही साथ वैकेंसीज़ कितनी है, तो ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है इस बार की कि वैकेंसीज़ जैसे कॉन्टीन्यूस कम होते जा रहे हैं, तो इस बार आपको सिर्फ ओनली 712 वैकेंसीज़ देखने को मिलेंगे। 22 वैकेंसीज रिजर्व्ड है person with benchmark disability category के, तो ये चीज़ें याद रखनी है। यहाँ पे आपका डिटेल दिया गया, लेकिन हाँ टोटल 712 यहाँ पे आपका वैकेंसीज़ है, तो और दम लगा कर लग जाना है, क्योंकि वैकेंसीज़ आप देख सकते हो कितना ज़्यादा कम होते जा रहा है। कंपटीशन तो उसी लेवल के टफ है ही, तो इसलिए आप लोग को ध्यान रखना है। आइए अब हम लोग चलते हैं, देखते हैं कि कैसे यहाँ पे फॉर्म फिलअप करनी है। तो यहाँ पे मैं यूपीएससी की वेबसाइट में इंटर कर गई हूँ। आप जब यहाँ पे इंटर करोगे तो आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन आएगा, उसमें आप लोग को क्लिक करना है सिविल सर्विस की यहाँ पे एग्जामिनेशन 2021 ये वाली। उसके बाद आपका ये ओपन होगा पेज और यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे जो आपका लिखा हुआ है क्लिक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो उसके बाद आपका इस तरीके से कुछ ओपन होगा और उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि दो पार्ट है, पार्ट वन रजिस्ट्रेशन है, पार्ट सेकंड रजिस्ट्रेशन है। तो पहले आप लोग को पार्ट फर्स्ट रजिस्ट्रेशन करना है, ओके। तो यहाँ पे आप लोग पार्ट फर्स्ट के लिए यहाँ पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपका इस तरीके से वेब पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एडवाइस किया गया है, सारे इंस्ट्रक्शंस है कि किस तरीके से आपको पहले भरने से पहले आपको गो थ्रू हो लेना है। और उसके बाद जो ये एस्ट्रिक्स वाले जितने भी आपके क्वेश्चंस रहेंगे कि आ, इसमें आपका ये रेड मार्क इस तरीके से आपका स्टार बना रहेगा, तो उस कॉल्यूम को आप लोगों को ज़रूर फिलअप करनी है, ठीक है। और ध्यान रहे 24 मार्च तक ही है, तो जल्दी से जल्दी भर लीजिए। और हाँ, यूपीएससी में आपको देखने को मिलेगा कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली बातें होती है। It means कि अगर आप लोग अपने मनपसंद जगह पे एग्जाम देना चाहते हो, जो भी सिटी, जो भी लोकेशन, लोकेशन नहीं सिटी पे देना चाहते हो, तो आप लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म भर लीजिए। एक बार अगर उस जगह का सीट फुल हो जाएगा तो फिर आप लोग को मनपसंद सीट नहीं मिलेगा, तो इसलिए जितना जल्दी हो सके आप लोग अपने फॉर्म को फिलअप कर लीजिए, ठीक है।
साथ ही साथ ऐसा भी क्वेश्चन होता है कि एक बार फॉर्म में अगर गलती हो गई तो दोबारा भर सकते हैं कि नहीं। यस, आप लोग N number of form fill up कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, बस आपके मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको डिफरेंट मांगे जाएंगे, तो आप लोग उस चीज़ पे ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ क्या है कि जितना भी आप लोग फॉर्म भरिएगा ओके, लेकिन जो लास्ट फॉर्म आप लोग भरोगे ना वो आप लोग का माना जाएगा, ठीक है। तो लास्ट फॉर्म जो भरोगे उसको ध्यान रखिएगा, लेकिन कोशिश कीजिए कि गलती ना करें। सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपका इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में होगा, लेकिन आपको इस ये इंग्लिश लैंग्वेज में ही सिर्फ फिलअप करना है। It means कि जहाँ पे आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है इंग्लिश और हिंदी है, लेकिन आपको फिलअप सिर्फ इंग्लिश में करना है। और फिलिंग जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशंस जो है दो पार्ट में है। एक बार आप पार्ट वन रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो कैंडिडेट को सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन ही फिल करना है और पूरी डिटेल्स यहाँ पे आपको देना है। फिर पार्ट टू रजिस्ट्रेशन करना है, जिसमें आपका क्या है कि यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स होंगे, आपको अपने photograph, signature, photo identity card document जैसे कि डीएल हो गया, आपका आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। एग्जामिनेशन सेंटर को सेलेक्ट करना और डिक्लेरेशन को एग्री करना, तो ये काम आपको पार्ट सेकंड में करना है। पार्ट फर्स्ट में आपका सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको इनपुट करनी है। रजिस्ट्रेशन आपका पार्ट वन पार्ट टू का जो है वो वैलिड माना जाएगा, यानी कि फोर्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट करके अगर आप चौबीस ऑफ मार्च को तक आप भरोगे तभी आपका ये रजिस्ट्रेशन जो है वैलिड माना जाएगा। कैंडिडेट को अग्री करना है, यानी कि मस्ट प्रेस करना है I agree button पे जब आप लोग सारे इन्फॉर्मेशन को फिलअप कर दोगे, ठीक है। और स्कैन फोटोग्राफ्स, देखिए आप लोग के पास अगर फ़ोटो वगैरह नहीं है तो आपका जो फोटोग्राफ्स आप लोगे वो जेपीजी फॉर्मेट में लेना है और इसको सबसे पहले आपको अपलोड करना है। डिजिटल साइज़ कितना है, यानी कि फ़ोटो की साइज़ कितनी होनी चाहिए, तो 300 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 20 केबी से कम नहीं होना चाहिए। रेजोल्यूशन कितना है, तो रेजोल्यूशन भी आप लोग देख सकते हो कि 350 पिक्सल इंटू थ्री थ्री फिफ्टी पिक्सल है, ये आपका विड्थ एंड हाइट में है, ओके। तो ये चीज़ें को ये चीज़ों को आप लोग को ध्यान रखना है। It means कि फ़ोटोग्राफ्स ज़रूर अपना एक बना के रख लीजिए, अगर आप लोग न्यू हो, पहले से हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग अपने फ़ोटोग्राफ्स को यहाँ पे अपलोड करोगे तो उसके बाद आपको स्कैन सिग्नेचर्स यहाँ पे जो आप लोग पेपर पे एक सिग्नेचर कर लेना है और उसी को स्कैन करा लेना है और ये जेपीजी फॉर्मेट में ही होना चाहिए। इसका भी साइज़ वही है आपका कि 300 से ज़्यादा नहीं और 20 केबी से कम नहीं होना चाहिए। रेजोल्यूशन भी सेम है, जो फोटोग्राफ्स का रेजोल्यूशन है वही आपका जो सिग्नेचर आप स्कैन करोगे उसी का है, तो दोनों सेम है। ये दोनों को करवा के रख लेना है, तब आप जो है फॉर्म फिलअप करने के लिए बैठना। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पे इस सारे दोनों चीज़ों को अपलोड कर दोगे तो फिर आपको फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड डॉक्यूमेंट जो है वो पीडीएफ फॉर्मेट में ही इसको आपको अपलोड करना है। तो दोनों ध्यान रखिएगा, फ़ोटो और जो सिग्नेचर है वो आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और जो आपका फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड है, जैसे कि अगर आप डीएल दे रहे हो या फिर आधार कार्ड दे रहे हो, पैन कार्ड दे रहे हो, तो उसको पीडीएफ फॉर्म में आप लोग स्कैन करके रख लो और सिर्फ पीडीएफ फॉर्म में ही जाएगा। इस पीडीएफ फॉर्म का भी साइज़ आपका 300 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 20 केबी से कम नहीं होना चाहिए। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन है जो कि बेसिक है, इसको आप लोग समझिए। और ऑनलाइन पेमेंट आपको जो करना है वो आप क्रेडिट, डेबिट और नेट बैंकिंग फैसिलिटी से आप कर सकते हो या फिर एसबीआई से आप चालान कटा के भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, जैसे भी जिस मोड में आप लोग पेमेंट कर रहे हो।
और पेमेंट के लिए जो भी यहाँ पे एग्जेम्प्टेड है, यानी कि जिनको भी छूट है कि उनको पेमेंट नहीं करना है, तो वो भी यहाँ पे ये जो 14 और जो 16 स्टेप्स होगा उसको वो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हो कि पेपर ए है जो कि आपका इंडियन लैंग्वेज में है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे अपने ऑप्शनल को भी इनपुट करना होगा, तो क्या ऑप्शनल आपको लेना है आप अच्छे तरीके से सोच लीजिए और अभी आपको जो है ऑप्शनल करना है। अब यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे आप देख सकते हो have you read and understood all important instructions and detail instruction, तो आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है, येस, ठीक है। तो आप सब कुछ यहाँ पे पढ़ लिए हो, समझ लिए हो कि हाँ किस तरीके से यहाँ पे यूपीएससी की सारी इन्फॉर्मेशन आपकी दी गई है। तो इसको आप क्लिक करने के बाद आपका इस तरीके से कुछ फॉर्म ओपन होगा, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट का आपका जो है रजिस्ट्रेशन कराया जा रहा है, तो थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेती हूँ जिससे आपको दिख सके। यहाँ पे आपको नेम लिखना है, ठीक है, कैपिटल लेटर में आप इंग्लिश में लिखोगे, यहाँ पे आप नाम लिखोगे। उसके बाद आपको अपना जेंडर भरनी है, डेट ऑफ बर्थ भरनी है, father's name, mother's name, nationality. अब यहाँ पे आप देखिए कि ये रेड आपका स्टार मार्क है, तो रेड स्टार मार्क है, it means कि ये इस कॉल्यूम को आपको फिलअप करना ही है। मैरिटल स्टेटस क्या है, और अगर कैंडिडेट कोई भी person with benchmark disability है तो वो भी आपको यहाँ पे फिलअप करनी है। ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देना है, अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे देना है। फिर उसके बाद आपका जो ग्रेजुएशन में डिग्री सब्जेक्ट था मीन्स उसको भी आपको बताना है। फिर एड्रेस आपको पूरी देनी है, line one, line two, line three में। फिर अपना किस राज्य से आप आते हो, किस डिस्ट्रिक्ट से, आपका पिन कोड क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, फ़ोन नंबर क्या है, ईमेल क्या है और कंफर्म ईमेल। याद रखिए कि जो एक्टिव ईमेल आईडी है उसी को आप लोग दो और एक अल्टरनेटिव ईमेल आईडी भी आप लोग दे दो कि अगर इसमें आपको इन्फॉर्मेशन नहीं पहुँचे तो इसमें आपको पहुँच सके। उसके बाद आप लोग देख लो ये सारे इन्फॉर्मेशन आप अगर फिल कर दोगे तो फिर उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जैसे कि मैं यहाँ कुछ फॉर्म फिलअप नहीं की हूँ तो इसलिए यहाँ पे मुझे सजेस्ट किया जा रहा है कि मुझे फॉर्म फिलअप करना चाहिए, बट कोई नहीं, इस तरीके से आप लोग पार्ट फर्स्ट का जो है रजिस्ट्रेशन कर लोगे। तो फिर यहाँ पे आपका जब पार्ट फर्स्ट हो जाएगा तो ध्यान रहे कि ऐसा नहीं है कि पार्ट फर्स्ट आप लोग रजिस्टर करके छोड़ दिए और आपका फॉर्म यहाँ पे कंप्लीट माना जाएगा, आपका फॉर्म इनकम्प्लीट रहेगा और इसको यहाँ पे आपको सेकंड पार्ट जो है उसको ज़रूर रजिस्टर करना है, ठीक है। तो ये एक फर्स्ट पार्ट आप रजिस्टर कर लिए, उसके बाद आपको बैक आना है, ख़त्म कर देना उसको, आपका सबमिट कर देना। उसके बाद यहाँ पे फिर आपको आके क्लिक करना है सेकंड पार्ट पे। ध्यान रखिएगा सेकंड पार्ट आपका तभी होगा, ये कंप्यूटर को यूज़ करके ही होगा, ओके, लैपटॉप और यहाँ पे डेस्कटॉप कहा जा रहा है, तो इसलिए ये तो ये तो मैं यहाँ पे फ़ोन से यूज़ कर रही हूँ इसलिए इस तरीके का है, लेकिन ध्यान रखिएगा, ठीक है। कई बार कैंडिडेट क्या करते हैं कि फर्स्ट पार्ट को रजिस्टर करके छोड़ देते हैं, बट ऐसा नहीं करना, आपको पूरे फॉर्म को फिलअप करना है, हर एक स्टेप को अच्छे से फिलअप कीजिएगा। और एप्लीकेशन फॉर्म जो आप फिलअप करोगे ना उसको सेव करके आप अपने पास पीडीएफ फॉर्म में निकाल के रख लोगे। पीडीएफ फॉर्म में मीन्स उसको आप लोग जो है ना प्रिंट आउट करके आप निकाल के रख लोगे, ठीक है। तो इतना आपका प्रोसीजर है। कोई भी तरीके का अगर और प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर कोई भी डाउट है आप लोग को यूपीएससी प्रीलिम्स से रिलेटेड कि क्या कैसे कब करनी है, एक तो आपको मैं दो तीन वीडियो प्रोवाइड करूँगी कि इस हंड्रेड डेज़ में आप करंट अफेयर्स कितनी कंप्लीट करना है, कैसे कंप्लीट करना है, स्टैटिक पोर्शन पर कैसे ध्यान देना है, ये सारे आपको लेसन अभी मिल, देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा आपकी कोई और क्वेरीज है फॉर्म फिलअप करने से या फिर कुछ भी व्हाट आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम लोग आपको यहाँ पे आंसर ज़रूर करेंगे। उसके अलावा एक छोटी सी नोटिस है कि अगर आप में हमारे चैनल पर पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में आकर हर एक मंथ की विजन है इसकी करंट अफेयर्स की मैगजीन आपकी चलती है, कुछ स्टैटिक पोर्शंस भी आपको देखने को मिलेंगे, हिस्ट्री की आपको देखने को मिलेंगे, कुछ जोग्राफी के लेसन आते रहती है, तो वो सारे भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी आप लोग अवेल कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग यूपीएससी की यहाँ पे विजन है इसकी टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हो तो आप लोग ले सकते हो, ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, दो टेस्ट आपकी हो चुकी है। हर एक संडे को आपको मार्च तक टेस्ट देखने को मिलेगा, उसके बाद संडे वेंसडे संडे वेंसडे आपको यहाँ पर टेस्ट मिलेंगे। टोटल ट्वेंटी टेस्ट है जीएस के और फोर टेस्ट है आपका सी सैट का, विथ फुल आपको एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पे आपको वीडियोस मिलते हैं। वीडियो आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड किया जाता है। पहले आप लोग अगर एक बार पेमेंट कर लोगे जिस हिसाब से भी, इनसाइट आईएएस के भी करंट अफेयर्स की क्विज मैगजीन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं दिसंबर 2020 से मई 2021 तक का, तो आपको अगर इसके साथ चाहिए तो पेमेंट मोड आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे पेमेंट मोड है, इस हिसाब से आप लोग पेमेंट कीजिएगा तो आपको टेलीग्राम चैनल के लिंक प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद आप लोग यहाँ पे जो पुराने वीडियोज़ है वो तो आपको मिलेंगे ही और एन नंबर ऑफ टाइम्स आप लोग देख सकते हो। ऐसा नहीं कि एक बार देख लिए दोबारा नहीं देख सकते, आराम से देख सकते। आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे कि घर बैठ के भी आप आराम से उसकी तैयारी कर सकते हो और आराम से उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट कोई सजेशन है तो ज़रूर आप कमेंट कर सकते हो। और अगर किसी भी चीज़ से रिलेटेड डाउट है और आप कमेंट में नहीं पूछकर अगर आप मेल आईडी में पूछना चाहते हो तो ये आपके सहूलियत के लिए हमारा एक मेल आईडी है, जिसमें कि आप Rishika C S seven seven at the rate Gmail dot com में मेल कर कर आप पूछ सकते हो अगर कोई भी आपकी फर्दर क्वेरीज है तो। तो अब आप लोग कमर कस लीजिए, लग जाइए, हंड्रेड डेज़ बाकी है और नोटिफिकेशन भी आ गई है, कोई भी कोताही नहीं बरतनी है, अच्छे से आप लोग तैयारी कीजिए, ज़रूर आप लोग सक्सेस पाओगे। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेसन के साथ जो कि हमारा विजन है इसका करंट अफेयर्स का मैगजीन होगा। Thank you.